Hello friends, how are you all. आज हम मैंगो से एक ऐसी स्वीट डिश बनाने वाले हैं जिसे आप व्रत में भी खा सकते हैं और आप ऐसे भी खा सकते हैं डेली में भी। तो अभी आम का सीज़न आ चुका है, तो आप मैंगो की इतनी अच्छी टेस्टी और लाजवाब मिठाई बनाइए। इसमें हम बहुत ज़्यादा सामान यूज़ नहीं करेंगे, हम इसमें सिर्फ दो ही चीज़ों का यूज़ करेंगे। एक तो हम आम लेंगे और आम को हम छिलका और इसकी बीज हटा देंगे और इसका जो पल्प है वो निकाल लेंगे। तो आप किसी भी तरीके से इसका पल्प निकाल सकते हो, या तो इस तरह से बड़ी आसानी से निकल जाता है। आप चम्मच से भी इसको ऐसे निकाल सकते हो, इस तरह से कट करके। और दूसरा तरीका भी बता देते हैं। दूसरा तरीका यह है कि आप पहले आम को इस तरह से छील लीजिए और फिर उसमें जगह-जगह कट लगा दीजिए इस तरह से। इससे क्या होगा कि आम का जो ज़्यादा रस जो है वो नहीं निकलेगा और आराम से इसके पीसेस कट जाएंगे। मिक्सी में भी हम जब इसका पेस्ट बनाएंगे तो बड़ी आसानी से ही इसका पेस्ट रेडी हो जाएगा। तो इस तरह से हम इसे निकाल लेंगे, इसका सारा पल्प जो है। ये देखिए, बहुत ही कम समय में इसको इस तरह से हम पल्प निकाल सकते हैं। अब हम एक मिक्सी के जार में इसे ले लेंगे और इसको थोड़ी देर मिक्सी में चलाकर ले लेंगे। ये देखिए, थोड़ी ही देर में इसका पेस्ट जो है वो रेडी हो गया है। अब हम एक कढ़ाई में इसे डाल देंगे और गैस पर चढ़ा देंगे बिल्कुल धीमी आंच पर, और इसमें शक्कर डालेंगे। आम हमारे मीठे हैं तो शक्कर मैंने यहाँ दो तीन चम्मच ही ली है। आपका आम अगर खट्टा हो तो आप इसमें थोड़ी सी ज़्यादा शक्कर ले सकते हैं। अब हम इसे धीमी आंच पर पकाएंगे और जैसे ही ये धीरे-धीरे पकने लगेगा तो इसमें छींटे आते हैं ऊपर, तो इस तरह से हम इसे ढक देंगे और बीच-बीच में इसे चला लेंगे। आप हाथ को थोड़ा सावधानी से ही रखें, नहीं तो इसके छींटे बहुत ही गरम-गरम छींटे हाथ पर आ सकते हैं और उससे हाथ आपका जल सकता है, गरम लग सकती है। तो इस तरह से हम इसे बीच-बीच में चलाते जाएंगे और ढक देंगे ताकि बाहर इसके छींटे ना आए, और चला देंगे ताकि इस तले में ये लगे ना।
ये देखिए, आप अगर चाहें तो इसमें फूड कलर वगैरह कुछ डाल सकते हैं, लेकिन हम यहाँ कुछ भी ऐसा नहीं डालेंगे जो हमें नुकसान करता हो या हमारे लिए सही नहीं हो, क्योंकि ज़्यादा फूड कलर भी सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है। हमने सिर्फ यहाँ आम और शक्कर दो ही चीज़ें ली हैं और उसी से हमारी स्वीट डिश रेडी हो जाएगी। आप अगर व्रत में खाने के लिए नहीं बना रहे हो तो आप इसमें काला नमक और थोड़ी सी काली मिर्च या चाट मसाला इसमें डाल सकते हैं, तो उससे इसका फ्लेवर थोड़ा चटपटा हो जाएगा। बाकी अगर आप व्रत में खाने के लिए बना रहे हो तो इसमें सिर्फ शक्कर डाल दें और कुछ भी इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर थोड़ा सा सेंधा नमक डालना चाहो तो डाल सकते हो, पर मैंने इसमें शक्कर के अलावा कुछ भी नहीं लिया है। अब हम एक प्लेट ले लेंगे और उसमें थोड़ी सी चिकनाई लगा लेंगे। और ये देखिए किस तरह से बैटर हमारा अच्छे से पक चुका है, कढ़ाई छोड़ने लगा है। तो अब हम इसे प्लेट में पलट लेंगे। आप इसे प्लेट की जगह ट्रे में भी पलट सकते हैं, जिससे चिक्की काटने में आसानी होगी। अब हम इसे प्लेट में आसानी से हल्के हाथ से फैलाएंगे। आप चाहे तो पलटे की सहायता से या फिर इस तरह से चाकू से इसे फैला लें। बहुत ही हल्के हाथ से इसे फैलाना है। ये देखिए, इस तरह से हम इसे अच्छे से फैला देंगे और सेट कर देंगे। अब आप चाहो तो इसमें चेरी, टूटी फ्रूटी कुछ भी डाल सकते हैं अगर आप व्रत में नहीं खा रहे हो तो। और व्रत में खा रहे हो तो इसमें इस तरह से थोड़े ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ थोड़े से कटे हुए बादाम और थोड़े से काजू पिस्ता लिए हैं और उसको डाल दिया है इसके ऊपर। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप नहीं डालना चाहो तो भी आपकी स्वीट बहुत ही अच्छे से बनेगी, बहुत ही टेस्टी बनेगी। और अब हम इसे काट लेंगे मनपसंद शेप में। इसे बिल्कुल ठंडा करके ही काटना है, तभी ये सेट होगी। आप चाहो तो इसे थोड़ी देर फ्रिज में भी रख सकते हो सेट होने के लिए। तो ये बिल्कुल अच्छे से ठंडी हो चुकी है, उसके बाद हम इसे काट लेंगे। तो मैंने इसे कतली की शेप में काटा है, आप अपनी मनपसंद शेप में इसे काट सकते हैं। ये देखिए, मैं आपको दिखा देती हूँ।
ये देखिए कितनी अच्छी मिठाई हमारी बनकर रेडी हुई है। हम सारी चिक्की प्लेट में निकाल लेंगे और आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं कुछ दिनों के लिए या महीने भर के लिए। आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं और जब आपका व्रत हो तब आप इसे खा सकते हैं। व्रत में आपको कमज़ोरी नहीं लगेगी और ये हेल्दी भी है क्योंकि ये सिर्फ फ्रूट से बनी है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना, बच्चों को भी ये बहुत पसंद आती है। सिर्फ दो चीज़ों से बनी मैंगो स्वीट।